तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम विशाल। अब MENTORS 36 पे आपको मैं जो चीज़ करवाने वाला हूँ ध्यान से देखिएगा। आज हम रिपीटेड 20 क्वेश्चन MCQ सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है। 20 क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं, भले ही आपको कम लग रहा हो और, और जने 50 60 या फिर 150 करवाते हैं क्वेश्चन, बस ये 20 क्वेश्चन को देखो आप, ठीक है। 20 क्वेश्चन को देखो क्योंकि ये रिपीटेड क्वेश्चन है, पिछले से पिछले एग्जाम में भी ये पूछे गए हैं, तो आपको बहुत चीज़ समझ आएगा, क्लियर हो जाएगा। ये संज्ञा का कॉन्सेप्ट है ना, क्लियर हो जाएगा। और हाँ सही कहा, मैं आपको संज्ञा के ही बारे में वो सारे जो 20 क्वेश्चन होंगे सिर्फ और सिर्फ रिलेटेड होंगे संज्ञा के, ठीक है। तो कोई दिक्कत, कोई, कोई डाउट नहीं रहना चाहिए, कोई हिचकिच, सॉरी हिचकिच नहीं रहना चाहिए, नहीं तो कीचड़ बन जाता है हिचकिच से, ठीक है। चलिए चल चीज़ें के बारे में देख लेते हैं। हमें पता है कि संज्ञा क्या होता है, व्यक्ति, वस्तु, स्थान, भाव आदि के नाम को संज्ञा कहते हैं। बस बस ठीक है, ठीक है, बहुत सही है। उसके टाइप को देख ले, पता है हमें 5 टाइप होते हैं, बहुत सही है। जाति, व्यक्ति, समूह और भाव और द्रव्य। और हमने, मैंने आपको शायद ये भी बताया, मैंने आपको ये भी बताया कि ये द्रव्यवाचक को आप धातुवाचक भी कह लो, ठीक है, क्योंकि धातुवाचक से ना हमें थोड़ा ज़्यादा याद रहता है कि आधा से ज़्यादा चीज़ें तो हमारी धातु ही होती है। आपके ये सोना हो गया धातु, तो ये धातुवाचक से ज़्यादा याद आपका कंफर्ट, आप जिसमें आप याद कर सकते हो द्रव्यवाचक को उसमें याद कर लो, द्रव्य कर लो या फिर धातु कर लो, तो वो आप पे डिपेंड करता है, ठीक है। आगे बढ़ देखते हैं चीज़ें। तो एमसीक्यू मैंने जैसे कहा था एमसीक्यू ही करवाऊंगा, लेकिन आपको समझा समझा के, ठीक है, चीज़ें देखना। चलिए पहला एमसीक्यू आ गया हमारा, कॉपी पेन तैयार है? चलिए चलिए, ये क्या लिखा हुआ है, व्यक्ति, वस्तु, स्थान या भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। अरे भाई ये, ये तो हमें पता है ना, व्यक्ति, वस्तु, स्थान, भाव के नाम को क्या कहते हैं। ये तो ये तो मुंह में ही मुंह में ही अटका रहता है हमारे, विशेषण कहते हैं, सही कहा, संज्ञा कहते हैं। तो इसमें तो पूरा पूरा बिल्कुल भी डाउट नहीं रहना चाहिए कि व्यक्ति, वस्तु, स्थान, भाव के नाम को क्या कहते हैं। व्यक्ति, ठीक है, वस्तु, हमारा वस्तु क्या होता है, कोई भी ऑब्जेक्ट हो गया वो सा, सारे हमारे वस्तु होंगे, ठीक है। भाव हो गया, भाव मतलब फीलिंग ले लो, आपकी फीलिंग, या ये भी भाव, ये संज्ञा में आ जाता है, ठीक है। ये जितने चीज़ें ना मैंने आप <clears throat> ये बस क्लियर रहना चाहिए कि आपके सराउंडिंग में जितने भी चीज़ें हैं और आप और नहीं भी हैं, जो आप देख सकते हो या फिर नहीं देख सकते हो, सारे संज्ञा है, ओ सॉरी, ठीक है, तो सारे संज्ञा है। तो इसमें तो कोई डाउट नहीं होना चाहिए। इसका जो डेफिनेशन है बहुत इजी है, ये किताबी डेफिनेशन है, तो दो तीन वर्ड है, व्यक्ति वस्तु भाव, बस व्यक्ति वस्तु भाव, और स्थान भी लगा लो आपकी मर्जी, ठीक है। व्यक्ति वस्तु भाव स्थान आदि के नाम को संज्ञा कहते हैं। चलो तो हमारा का होगा, ये पहला आंसर है, ठीक है। चलो दूसरा क्वेश्चन देख लेते हैं हम। दूसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है, अर्थ के आधार पर संज्ञा के कितने भेद होते हैं। तो अर्थ के आधार पर संज्ञा के कितने भेद होते हैं? देखो अर्थ के आधार पर हमारे संज्ञा के अर्थ के आधार पर कितने होते हैं, सात, सा, आ, नीचे से देखो, चलो सात लिखा हुआ है, तो कभी सुना है कि संज्ञा के सात भेद होते हैं? तीन तो सुना है भाई, तीन तो सुना है, सात नहीं होते हैं, सात नहीं होते हैं। चार कभी सुना है कि चार होते हैं? ऐसे भी आप एमसीक्यू देख सकते हो, ठीक है। जो आपने सुना है नहीं सुना है, चीज़ें आपको थोड़ी सी भी पता हो ना तो एमसीक्यू में आप लॉजिक लगाया करो, ठीक है। थोड़ा सा दिमाग लगाओगे सॉल्व हो जाएगा। चार भी नहीं होता है, बचा दो, पाँच और छः। तो आ, आप पाँच और छः में से क्या होगा आंसर? हमने सुना है तीन होता है संज्ञा का, अर्थ का तो अभी देख ही नहीं रहा, ठीक है, ये क्या अर्थ वर्थ देखो मत, ठीक है। अब क्या है, हमें पता है तीन होता है, क्योंकि तीसरी चौथी में जिसने संज्ञा पढ़ा होगा उसको याद होगा कि तीन होते हैं, बहुत सही है, तीन होते हैं। आ, आ, फिर आपने देखा होगा कि जब जो इलेवन ट्वेल्थ में भी पढ़ता है उसके बाद अगर आपने थोड़ा सा ही पढ़ा होगा, तीन के अलावा पाँच पढ़ाया होगा आपको, पढ़ाया है ना, हाँ। देखिए वो अलग बात है, वो कॉन्सेप्ट अलग है कि उसके कितने भाग होते हैं, काउंटेबल अनकाउंटेबल, वो, वो वो अभी उसके बारे में बिल्कुल भी बात नहीं कर रहे हम, ठीक है। अभी सिर्फ देखना है हमें लॉजिक लगा लगा के कि चीज़ें क्या हैं, ठीक है। तो हमारा पाँच तो हो नहीं सकता, सॉरी यार पाँच ही होगा, सॉरी ये हमारा दो बचा था ना, पाँच और छः, तो छः तो हो नहीं सकता हमारा, तो क्या होगा, ये पाँच ही होगा, एक ही बचा, ठीक है। तो पाँच है हमारा। तो अर्थ के आधार पर आपको ये भी पता चल गया कि अर्थ के आधार पर पाँच होते हैं, ठीक है, ये पता होना चाहिए अर्थ के आधार पर कितनी संख्या के भेद होते हैं, पाँच होते हैं। चलो क्वेश्चन से आपको ना एक जानकारी भी मिल गई इसी एमसीक्यू क्वेश्चन से। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब देखते हैं तीसरा क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द द्रव्यवाचक संज्ञा है। द्रव्यवाचक जिसे मैंने कहा था कि आप धातुवाचक बोलो, जो आप एक कंफर्टेबल में है, मतलब जो आपको अच्छा लगता है वो बोल लो, ठीक है, ठीक है। तो हमारा क्या है ये खट्टाई द्रव्यवाचक, दूध, मिठाई, ठंडा, ठीक है। अब देखिए इसमें क्या क्या चीज़ है जो द्रव्य है। खट्टाई द्रव्य है, खट्टाई बिल्कुल भी नहीं। जो खट्टा क्या है, खट्टा एक स्वाद है, ठीक है। खटाई क्या है, देखिए चीज़ों के बारे में थोड़ा समझ लीजिए। खट्टाई, खट्टा क्या है भाई, जो ये हमारा खटाई है ना, अरे नहीं रहा क्या, ओके, तो हमारी खटाई है ना, पीला कर दिया मैंने खटाई को। और ये हम मिल्क तो पता है आपको, दूध वूध होता है, ये दूध वूध ये सब तो लिक्विड में आ जाएगा, और लिक्विड जो होगा वो द्रव्यवाचक ही होगा। और यहाँ यहाँ पे हमसे पूछा है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द द्रव्यवाचक संज्ञा है, ठीक है। तो पानी, दूध, ये सब तो हमारा द्रव्य द्रव्य में आ जाता है ना। आपने अगर पढ़ा होगा थोड़ा सा कि तीन तरीके के होते हैं, सॉलिड, लिक्विड, गैस, ठीक है। तो उसी तरीके से हमारा ये दूध है, लिक्विड में आ जाता है, द्रव्यवाचक है, ठीक है, तो ये द्रव्य में आ जाएगा। और बाकी ये तो एक तो पता चल गया कि दूध तो होगा ही होगा द्रव्यवाचक, ठीक है, एक पता चल गया आपको। अब इन तीन को आपको देखना है कि ये सब ए, सही है या गलत, ठीक है, देख लेते हैं। तो मिठाई, मिठाई क्या है, खटाई क्या है? खटाई एक भाव को प्रदर्शित कर रहा है, तो ये भाववाचक होगा आपका, ठीक है। अब ठंडा, ठंडा गरम क्या है आपका? ठंडा गरम, ठंडा गरम ये सब चीज़ आपका ना भाववाचक संज्ञा में आता है। क्यों आता है भाववाचक संज्ञा में भाई, देख लेते हैं। देखो जो आपका, मैंने आपको बताया था एक बार कि आपका जो भी चीज़ आप क्या कर सकते हो, सिर्फ फील कर सकते हो, चीज़ें आप सिर्फ फील कर सकते हो, आप टच नहीं कर सकते, ठीक है, टच नहीं कर सकते, वो सारी चीज़ें आपका क्या आएगा, सिर्फ फील, ठंडा गर्म ये सबको फील कर सकते हैं हम, ठीक है। टच वच आप सिर्फ बर्फ़ को कर सकते हो, तो ये नहीं कि आपने मैं ठंडा को टच कर लिया, ऐसा तो है ना होता है, ऐसा नहीं होता। तो जिसको आप सिर्फ और सिर्फ फील कर सकते हो, देख वेख नहीं सकते हैं, उसको क्या कहते हैं हम, द्रव्य, ओ भाववाचक में आ जाता है हमारा, ठीक है। तो ये तो पता है कि ये तो भाववाचक में आ गया है, ये तो पता है भाववाचक में आ गया। हमको एक चीज़ तो पता है कि दूध है द्रव्यवाचक, तो यहीं पे आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाना चाहिए कि भाई दूध है एक लिक्विड लिक्विड फॉर्म में, तो द्रव्यवाचक होगा। तो इसके बारे में ज़्यादा डिस्कस ना करते हुए चीज़ों को देख लेते हैं, क्योंकि बीस क्वेश्चन है और फिर वीडियो लंबी थोड़ी खिंच जाएगी। हाँ हाँ लंबी तो खिंच जाएगी, यही तो बात है। चलो देख लेते हैं अब ये क्या है। ये बहुत छोटे छोटे और अच्छे अच्छे क्वेश्चन है आपके लिए, बड़ा मज़ा आएगा। संज्ञा का प्रकार नहीं है, इनमें से कौन सा संज्ञा का प्रकार नहीं है? देखिए पहला क्या बोल रहा है, व्यक्तिवाचक, व्यक्तिवाचक संज्ञा का प्रकार है, ठीक है। किसी व्यक्ति का नाम रख देते हैं तो व्यक्तिवाचक हो जाता है, किसी भी ऑब्जेक्ट या चीज़ों का नाम रख देंगे वो व्यक्तिवाचक में आ जाता है, ठीक है, ठीक है। और देश, देशवाचक, देशवाचक, देशवाचक कभी सुना है? देशवाचक कभी भी नहीं सुना है, तो ये तो बिल्कुल भी नहीं होगा, ठीक है। जातिवाचक, जातिवाचक होता है, सॉरी ये इसको कट क्यों कर दिया, जातिवाचक होता है, भाववाचक होता है, तो देशवाचक नहीं होता है, तो देशवाचक पे आ, आप वो कर दोगे, ठीक है, राइट क्लिक कर दोगे।
चलिए राइट क्लिक कर दिया हमने। चलिए देख लेते हैं। अब ये दूसरा है, पांचवा क्वेश्चन हमारे पास आ गया है। गांधी शब्द में कौन सी संज्ञा है? चलिए गांधी जो शब्द है या फिर गांधी की जगह आप कोई और भी चीज़ लिख सकते हो। तो इस ये गांधी क्या है, गांधी क्या है? और किसी भी चीज़ को समझना है ना, छोटे से छोटे, छोटे से छोटे करके चीज़ें देखो, बहुत छोटे छोटे। पहले क्या हो रहा है, गांधी, गांधी शब्द को, सॉरी गांधी शब्द में कौन सी संज्ञा है, ठीक है। इसको हमने छोटा किया, पता चला ए, एक शब्द लिखा हुआ है गांधी, तो गांधी क्या है, गांधी एक नाम है, ठीक है। सोहन, मोहन, राम जैसे नाम है, उसी तरीके से गांधी एक नाम है, ठीक है। भले कहते हैं हमारे नेता का नाम था मोहन दास करमचंद्र गांधी, तो गांधी क्या है, एक ऐसा नाम ट्रीट करेंगे हम, ठीक है, ठीक है। अब ये द्रव्यवाचक में आएगा नाम, नहीं, व्यक्तिवाचक में आएगा, भाववाचक में, जातिवाचक में। तो भाववाचक में तो कैसे आएगा भाई, है। अब मैंने आपको एक चीज़ बताया था कि किसी भी चीज़ का नाम रख दो व्यक्तिवाचक में आ जाएगा, तो इसको भी वैसी तुक्का लगाओ, व्यक्तिवाचक लगा दिया। तुक्का नहीं, ये ये लॉजिकल तुक्का होता है, ठीक है, लॉजिकल तुक्का, जो आप इधर उधर दिमाग लगाएं, अरे ये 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 हो सकता है, ये नहीं हो सकता, ये हो सकता है, ये नहीं हो सकता, क्योंकि ये है, क्योंकि ये है इसलिए ये नहीं होगा, क्योंकि ये, तो ये लॉजिकल चीज़ होता है, तो इसको तुक्का भी नहीं कहेंगे हम, ठीक है। तो कॉन्सेप्ट को हम समझ लेते हैं क्वेश्चन के माध्यम से ही, तो ये आप कहीं भी यूज़ कर सकते हो। और ये बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन मैंने आपके लिए छाट के लाए हैं, तो चीज़ें में चीज़ों में ना मज़ा बहुत आएगा। छठा क्वेश्चन देख लेते हैं, एक एक सा ये सही है, व्यक्तिवाचक, ठीक है। चलो छठा क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारे, इनमें व्यक्तिवाचक संज्ञा कौन सी है, व्यक्तिवाचक संज्ञा कौन सा है इसमें, देखो एक बार, आदमी, लोहा, नर्मदा और ये मोर। तो जैसे मैंने पहले बताया किसी भी चीज़ का नाम रख दो व्यक्तिवाचक हो जाएगा। चलो चलो वही देखते हैं इसमें। आदमी, आदमी से क्या क्या, आदमी क्या है, एक शब्द। मैंने कहा ना चीज़ों को बहुत तोड़ लो, बहुत तोड़ लो कि वो खुद ही टूट जाए, ठीक है, इतना तोड़ लो कि वो खुद ही टूट जाए। चलो तो आदमी क्या हमारा शब्द है, चलो शब्द है आदमी। अब यही शब्द ये व्यक्तिवाचक बन जा बन जा रहा है। देखो अगर कभी भी आप ये सोचो कि आदमी, तो आदमी किसी का नाम होता है? नहीं होता। आदमी एक शब्द है जिससे हमें पता चलता है पूरे जाति का, ठीक है, जाति का इन the sense, जाति का मतलब क्या है यहाँ पे कि आदमी जब हम सुनते हैं ना तो पूरे जितने भी मर्द जाति है या फिर ये, उनका बोध हो जाता है हमें। बोध मतलब ज्ञान हो जाता है, जानकारी मिल जाती है, बोध जा, जानकारी, ज्ञान। चलो।
जानकारी मिल जाती है, ठीक है। तो ये तो भाई व्यक्तिवाचक में आएगा नहीं, क्योंकि हमें पता है जब हम आदमी कहते हैं तो इससे हमारा बोध होता है, मतलब ये जातिवाचक हो गया, ठीक है, बोध वाली चीज़ें, ठीक है। चलिए अब ये लोहा, लोहा किस में आएगा? मैं आपको बता, मैंने आपको बताया कि द्रव्यवाचक जो होता है उसको धातुवाचक भी कह लो, तो ये आपका आ जाएगा द्रव्यवाचक वाले में, ठीक है, लोहा। उसी तरीके से नर्मदा, नर्मदा क्या है? नर्मदा क्या है? एक नदी का नाम है ना, नर्मदा नदी कहते हैं हम। वैसी तरीके से नर्मदा जो हमारे यहाँ पे है ये क्या है? एक नाम, और नाम किस में आता है? व्यक्तिवाचक संज्ञा में। तो ये तो हमारा हो गया भाई व्यक्तिवाचक संज्ञा। तो हमारा क्वेश्चन क्या कहता है, इनमें इनमें से व्यक्तिवाचक संज्ञा कौन सी है? तो हमारा क्या है? नर्मदा व्यक्तिवाचक है। सिंपल लॉजिक लगाना है आपको और क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। आपको थोड़ा थोड़ा सा ज्ञान है ना चीज़ों के बारे में, वही थोड़ा सा ज्ञान यूज़ करो, लेकिन थोड़ा अपना आ, क्या बोलते हैं क्रिएटिविटी जो होता है कि ये हो सकता है, ये नहीं हो सकता, क्यों नहीं हो सकता, तो ये थोड़ा सुचारू रूप से सोचोगे ना चीज़ें आ जाएगी आपको। उतना मुश्किल बिल्कुल भी नहीं है जितना हम समझ लेते हैं, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं हम। तो हमारा तो ये तो पता चल गया कि ये नर्मदा है। चलिए सातवां क्वेश्चन क्या कह रहा है कि मिठास, फिर से मिठास, चलो ठीक है। मिठास शब्द है व्यक्तिवाचक संज्ञा, भाववाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा या फिर समूहवाचक संज्ञा। ये तो गाना बन गया। चलिए जो मिठास है, मिठास नाम है नहीं, मिठास जो ये मिठास है आपका किसको प्रदर्शित करता है? मिठास ये वर्ड है किसको प्रदर्शित करता है? आप मीठे को फील कर सकते हो, और जिसको मैंने बताया कि फील वील कर सकते हैं, ये फील फील मैं ये क्यों कह रहा हूँ, हिंदी पढ़ाने के बावजूद मैं आपको फील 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 कह रहा हूँ, महसूस करना ये सब नहीं कह रहा, क्योंकि आधा से ज़्यादा हमारे जो व्यूअर हैं वो इंग्लिश हैं, ये मतलब वो हिंदी इंग्लिश दोनों एक साथ ही पढ़ लेते हैं। आज का तो जनरेशन ऐसी है। तो मैं यही सोच रहा हूँ कि उनके साथ ना मैं कांटेक्ट कर पाऊँ इस वीडियो के थ्रू, इसलिए मैं थोड़ा ऐसे ऐसे वर्ड यूज़ कर रहा हूँ इंग्लिश के, ठीक है। तो ऐसा मत सोचिए कि भाई ये हिंदी यूज़ नहीं कर रहे हैं हिंदी पढ़ाने के बाद भी, तो ऐसा बिल्कुल मत सोचिए कि आप कंफर्टेबल के लिए जो आपको समझ आ जाए वही लैंग्वेज यूज़ करना है, ठीक है। कोई कोई ज़रूरी नहीं है, बस आपको समझ तो आना चाहिए ना, ठीक है। चलिए देखते हैं। तो हमारा मिठास जो था वो क्या है? व्यक्तिवाचक बिल्कुल भी नहीं। व्यक्तिवाचक का बता दिया, जहाँ पे नाम आ जाएगा किसी का लिखा हुआ व्यक्तिवाचक लगा दो, सिंपल, ठीक है। भाववाचक मिठास, मीठा नहीं है, मिठास है ये, मिठास, ठीक है। आपको खट्टा लगा, मिठास लगा, मिठास का मतलब क्या होता है? मीठा चीज़, मीठे जब चीज़ें खाते, रसगुल्ला खा लिया आपने तो वो उसका मिठास का एहसास होता है, एहसास, फीलिंग, बस भाववाचक है आपका, ठीक है, बहुत चीज़ें इजी इजी हैं, बस आपको देखना पड़ेगा, चीज़ें मस्त मस्त है। ये क्या है, आठवां क्वेश्चन है हमारा, देना चाहिए था अच्छा तो आठवां क्वेश्चन देखो बड़ा इंटरेस्टिंग था, ये कट गया है प्रिंटिंग से शायद, हाँ उससे कट गया थोड़ा, लेकिन मैं समझा देता हूँ कि आठवां क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है कि तुम्हें धोखा नहीं देना चाहिए था, ठीक है, तुम्हें धोखा नहीं देना चाहिए था, वाक्य में ये जो धोखा है क्या है, कौन सी संज्ञा है? चलो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि तुम्हें धोखा नहीं देना चाहिए था, या फिर बोलो मुझे तुम्हें धोखा नहीं देना चाहिए था। तो ये धोखा जो वर्ड है, धोखा कौन सी संज्ञा है? तो धोखा जो हमारा वर्ड है क्या है? भाव वाचक, जाति वाचक, समूहवाचक या व्यक्तिवाचक। नाम को प्रदर्शित कर रहा है धोखा? नहीं, देखो भावनाओं को प्रदर्शित, भावना को प्रदर्शित कर रहा है ना, धोखा क्या है? एक भावना है, ठीक है, तो ये भाववाचक में आ जाएगा। सिंपल लॉजिक लगाओ आप। चलिए देख लेते हैं यहाँ पे क्या है। जिन संज्ञा शब्द से पदार्थ के ठोस द्रव्य गैस का बोध होता है उन्हें क्या कहते हैं? तो जिससे ठोस द्रव्य गैस, मैंने जैसे बताया कि द्रव्य आ गया, द्रव्य का बोध होता है, यही देखो अब, ठीक है, द्रव्य देख लिया, बाकी सब छोड़ दो, ठीक है। चीज़ें चीज़ें पता है कि जब नहीं आती एग्जाम में तो लॉजिक लगाना होता है, बाकी मैं चीज़ें तो आपको सिखाऊंगा, डीपली सिखाऊंगा कि आखिरकार इसको कितनी ईजिली हम एग्ज़ाम में आ, कर सकते हैं प्रैक्टिकली, राइट। तो देख लो चीज़ें, देख लो कि जो हमारा ये जिस संज्ञा शब्द में पदार्थ के ठोस द्रव्य गैस का बोध होता है उसे क्या कहते हैं? तो जातिवाचक नहीं, बिल्कुल भी नहीं। वो द्रव्यवाचक, हाँ द्रव्यवाचक कहते हैं, ठीक है। पर, परिमाणवाचक इनमें से कोई नहीं, तो ये दोनों तो है ही नहीं हमारा, ठीक है। तो द्रव्यवाचक क्योंकि यहाँ पे द्रव्य लिखा है, क्योंकि यहाँ द्रव्य लिखा है, बिल्कुल भी नहीं। देखो ये भी लॉजिक लगा सकते हैं क्योंकि यहाँ पे द्रव्य लिखा है तो द्रव्यवाचक एक संज्ञा होता है, तो द्रव्य वाचक ही होगा ये, ठीक है। तो लेकिन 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 यहाँ पे हम ये भी देखेंगे कि ये बोल क्या रहा है, ठोस द्रव्य गैस, और ये हमारा जो द्रव्यवाचक है इसका जो डेफिनेशन है यही है, ठोस द्रव्य गैस का बोध होता है उसे क्या कहते हैं, द्रव्यवाचक कहते हैं, ठीक है। तो इसको और डीपली जानेंगे, बस मैं आपको ये जो क्वेश्चन रिपीटेड हुए हैं ना, तो उसमें आपको थोड़ा सा भी ज्ञान हो ना, थोड़ा सा भी संज्ञा के बारे में आपने सुना होगा, पाँचवीं दसवीं ग्यारहवीं के बारे में थोड़ा पढ़ लिया होगा ट्यूशन व्यूशन में या फिर कहीं भी, तो आप ये ये क्वेश्चन जो आप छोड़ के भी आए थे ना आराम से करके जाओगे, गलत करके आए थे वो आराम से सही करके आओगे, लॉजिक लगा लगा के। तो उसके बारे में सिर्फ लॉजिक लगाने के वाले के बारे में बता रहा हूँ, चीज़ें बता रहा हूँ। दसवां क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारा, दीपू एक ईमानदार ऑफिसर है।
रेखांकित शब्द का संज्ञा बताओ। दीपू, दीपू क्या है? नाम है। चलो नाम आता है, सर ने बताया कि नाम आ रहा है तो व्यक्तिवाचक होगा, बिल्कुल सही। ईमानदार ऑफिसर है, चलो ठीक है, ये ये हमारा पूरा सेंटेंस है, दीपू एक ईमानदार ऑफिसर है। हमारे कुछ पॉइंट दिए हुए चार, व्यक्तिवाचक, जातीयवाचक, समूहवाचक और द्रव्यवाचक। तो देख लो, समूहवाचक होगा नहीं, सॉरी नीचे से देख लेते हैं ना। द्रव्यवाचक में तो वैसे भी नहीं आएगा ये, दीपू कैसे द्रव्यवाचक में आ सकता है, कोई मटेरियल तो है ना, ये इंसान है भाई, एक नाम है, ठीक है। तो द्रव्यवाचक में नहीं आएगा। समूहवाचक, समूहवाचक भी कट गया, नहीं आ सकता। समूहवाचक जो समूह का आ, का मतलब पता होगा ना, तो वाचक लगा के बोलते समूहवाचक, ठीक है। समूह का मतलब क्या होता है, बहुत सारे चीज़ें होती हैं, गैदरिंग, ओ आपका ये हो गया, ऑडियंस हो गए, ये समूहवाचक में आ जाएंगे। तो तो ये समूहवाचक भी नहीं है। जातिवाचक जब किसी जाति का बोध हो, मैंने बताया आपको। व्यक्तिवाचक, यहाँ पे नाम था ना दीपू, तो व्यक्तिवाचक, बस ज़्यादा दिमाग नहीं लगाते ना तो आप ये आराम से कर लेते। मुझे लग रहा है कि चीज़ों में ज़्यादा दिमाग लगाने के लगाने से ही आप क्वेश्चन छोड़ देते हो। ये बहुत ईजी ईजी क्वेश्चन होते हैं, थोड़ा सा दिमाग लगाओ, क्वेश्चन में नंबर ले जाओ, इतने अच्छे अच्छे क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। देखते हैं अब इलेवेंथ क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारा, ममत्व एक शब्द है, ठीक है। ये जो आपको दिखे ना क्वेश्चन में भी, क्वेश्चन पेपर जब आप सॉल्व कर रहे हो तो जो शब्द दिखे डिफिकल्ट या फिर कुछ अटपटा, उसको अंडरलाइन कर लो, ठीक है। अब ममत्व शब्द में कौन सी संज्ञा है? ममत, ममत्व, ममत्व का मतलब मैं बता देता हूँ थोड़ा, इसका मतलब होता है ममता टाइप का, ठीक है। ममता, ये ये नाम नहीं है, कोई नाम नहीं बोल रहा, ठीक है। ये भावना है, भावना है, ममता। तो इस औरत पे तो बहुत ममता है, दूसरों के बच्चों के लिए भी, ऐसे ऐसे सेंटेंस होते हैं ना, तो ये भी तो वही कह रहा हूँ मैं। तो ये भाववाचक, ये इसका तो आंसर ही बता दिया मैंने। जातिवाचक में तो आएगा नहीं, व्यक्तिवाचक भाव को प्रदर्शित कर रहा है तो भाववाचक, ठीक है। तो आप किसी किसी वर्ड का भी मतलब पता हो ना तो आप आराम से चीज़ें लिख के आओगे, आराम से, कोई टेंशन नहीं होगा। सिर्फ वर्ड पे नंबर मिल रहा है, आप वर्ड को बस वो कर दो, टुकड़ा कर दो। ममत्व का मतलब क्या आता है, जिसमें होता है मम, ममता, उस, उसको वो है ममत्व, ठीक है। चलो चीज़ों के बारे में देख लेते हैं। एक ही प्रकार की वह वस्तुओं का बोध कराने वाले शब्द को क्या कहते हैं? हाँ ये ये ये, ये भी आ गया, चलो आ जाओ। एक ही प्रकार के वस्तुओं का जो बोध करवाता है उसको क्या कहते हैं? जो एक ही प्रकार के वस्तुओं का बोध करवाएगा। वस्तु हो गया, कोई भी वस्तु है, जैसे कि वस्तु का एग्जाम्पल दो, चीज़ें बताओ। हमारे ये हो गए बुक, बुक हो गया, बुक, बुक एक वस्तु है, बुक हो गए हमारे, किताबें, किताबें हो गए एक वस्तु है। ए, तो इससे क्या पता रहा, जब आप किताबें बोल रहे हो तो सारे दुनिया में जितने किताबें हैं सबका बोध हो रहा है। ये तो नहीं बोल रहे कि पर्टिकुलर कि हिंदी व्याकरण की बुक, ऐसा तो नहीं बोल रहे हो, ठीक है। तो इससे क्या हो रहा है, सब एक ही वर्ड से, ऐसा वर्ड है किताब, ऐसे बहुत सारे वर्ड हैं जिससे हमें क्या होता है, सा, सारे जाति का बोध हो जाता है, सब चीज़ का ज्ञान मिल जाता है उस वर्ड से। जैसे कि थोड़ा और चलते हैं किताब से, थोड़ा ऊपर चलते हैं, देखते हैं हम, जैसे कि हम बोलते हैं प्लेनेट, ठीक है, प्लेनेट बोलते हैं, पता नहीं क्यों लेकिन मैंने बोल दिया प्लेनेट, ठीक है। प्लेनेट बोलते हैं तो उसमें ना हमारी अर्थ भी आ जाती है और जितने भी प्लेनेट है वो सारे आ जाते हैं, तो ये भी जातिवाचक में आ जाएगा, ठीक है। अब हम अगर मैं कह देता हूँ अर्थ, हमारा ये पृथ्वी, पृथ्वी किस में आता है, एक प्लेनेट है, पृथ्वी क्या है, एक प्लेनेट है जिसका नाम है, ठीक है, एक प्लेनेट है जिसका नाम पृथ्वी है, जैसे मार्स है, ठीक है, वो एक प्लेनेट है, उसका नाम क्या है, मार्स, ठीक है। तो व्यक्तिवाचक में आ जाएगा। मैंने क्या बोला कि नाम जहाँ पे दिखे व्यक्तिवाचक, अंधाधुन, ठीक है, व्यक्तिवाचक। सीधे देखो, तो मैंने कहा कि एक ही चीज़ से उसका बोध हो रहा है, ऐसी कोई सी वस्तु जिसका बोध हो रहा हो, ठीक है, तो जातिवाचक में आ जाएगी, ठीक है। एक ही प्रकार की चीज वस्तु जिसका अन, न, अन, जैसे कोई सी वस्तु, जैसे मैंने बुक ये सब तो कहा, ये छोटा छोटा एग्जाम्पल हो गए। <coughs> एक मिनट, चलो, तो ये तो क्लियर ही था ना कि एक ही प्रकार की वस्तु, ये तो डेफिनेशन भी है, जातिवाचक का डेफिनेशन ही है ये, ठीक है। चलो बस अभी ना आपको ट्रिक लगाना दिखा रहा हूँ कि अगर आपको थोड़ा सा भी नॉलेज हो ना तो कैसे कर सकते हैं। ये तो मैंने लाइन बहुत बार बोल दिया है। <laughs> चलो चलो देख लेते हैं। किसी विशेष व्यक्ति, स्थान या वस्तु का बोध कराने वाले शब्द को क्या कहते हैं? किसी विशेष, यहाँ पे विशेष की बात की गई है, जातिवाचक संज्ञा की तरह ही लग रहा होगा, लेकिन इसमें विशेष वर्ड है ना, मतलब किसी पर्टिकुलर, ठीक है, इंग्लिश में बोले तो पर्टिकुलर, ठीक है, किसी चीज़ का आपको बोध करवा रहा हो उसे क्या कहेंगे, उसको क्या कहेंगे, द्रव्यवाचक नहीं भाई, जातिवाचक। अभी तो हमने जातिवाचक देखा तो उसको वो, वो क्या था कि जातिवाचक हमारा ये ये आपको सिर्फ एक प्रकार की वस्तुओं का बोध करवा रहा था, एक प्रकार की वस्तुओं का, ठीक है। और ये ये क्या करवा रहा है, किसी विशेष, किसी पर्टिकुलर वस्तु का बोध करवा रहा है, इसलिए ये क्या होगा, कौन सा है ये पर्टिकुलर वस्तु का जब बोध करवा रहा था, ये व्यक्तिवाचक है आपका, ठीक है। ब, मैंने क्या बोला था, नाम वाम आ गया, और किसी का भी अगर आपने कोई भी समूह में है, बहुत सारे दस हज़ार बच्चे हैं, एक बच्चा बच्चों का बच्चे को चुना आपने, उसका नाम रख दिया चुन्नू मुन्नू टुन्नू, कुछ भी नाम रख दो, ठीक है, तो वो व्यक्तिवाचक में आ जाएगा। उसी तरीके से व्यक्तिवाचक की एक डेफिनेशन है, ठीक है, एक आप अपने आप से हिसाब से ही बना सकते हो, लेकिन ये किताबी डेफिनेशन है व्यक्तिवाचक की। चौथा क्वेश्चन क्या कह रहा है, लड़का दौड़ रहा है, रेखांकित शब्द का भाववाचक संज्ञा बनाइए। ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में ऐसी टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं बहुत सारे, ठीक है। तो इसको एक बार ध्यान से देख लो कि लड़का दौड़ रहा है, ये एक सेंटेंस है, ठीक है। अब इसको क्या कह रहा है, इसी सेंटेंस को क्या करो ना कि संज्ञा वंज्ञा चूज वूज करना बहुत सीख लिया तुमने, अब क्या करो कि भाववाचक में ना कन्वर्ट करो इसे, इस शब्द को ना कि, कि लड़का का क्या है भाववाचक में कैसे, एक मिनट, भाव अब, अब आपको दिख रहा होगा कि भाववाचक में कैसे कन्वर्ट करोगे, ठीक है। लड़का कैसे भाववाचक में इसको कन्वर्ट करोगे, तो दौड़ना तो क्या है हमारा, दौड़ना तो क्रिया है, दौड़ना हमारा क्रिया है, देखना, दौड़ना, ये सारी सारी क्रिया होती है हमारी, ठीक है ना। तो लड़का क्या है हमारा, लड़का क्या है, या एक हमारा संज्ञा लड़का, लड़की, लड़का, आदमी, इंसान, ये सारी संज्ञा होती है ना, तो ये सारी हमारी संज्ञा होती है, राइट। तो ये लड़का क्या है, कौन सी संज्ञा होगी ये भी देख लो। लड़का लड़की ये हमारी होती है, इसका नाम तो अभी रखा नहीं इस लड़के का नाम, तो जातिवाचक, ठीक है, ठीक है, नाम नहीं रखा इस, ये लड़का है सिर्फ, लड़की होती वो भी जातिवाचक होती, तो यहाँ पे कुछ भी लगा लो, जातिवाचक है, ठीक है। इसको भाववाचक संज्ञा बनाना है, कैसे, लड़कापन, ये ये लड़कापन, या फिर दूसरा क्या है, लड़क, लड़काई, लड़क, लड़कपन। वाह क्या बात है, सब ताल में ताल मिला रहे हैं, बहुत सही बहुत सही। लड़क, देखो इसमें ए वर्ड का मतलब है, एक बार देख लो, ये काफ़ी सारे कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि ये जो चार वर्ड है ना सिमिलर साउंड कर रहे हैं, तो आ, मैं भी देखा कि अरे चारों वर्ड एक ही साउंड कर रहे हैं टाइप का, लेकिन थोड़ा थोड़ा अलग अलग है। देख जैसे कि ये पहला वर्ड क्या क्या लिखा हुआ है, पहला वर्ड है हमारा लड़कापन, लड़कापन, लड़कापन हो गया। दूसरा वर्ड हमारा क्या है, लड़काई, दूसरा वर्ड हो गया। तीसरा वर्ड क्या है हमारा? लड़क लड़क, लड़कपन। हाँ हाँ सॉरी, जो ये लड़कपन होता है ये एक वर्ड होता है, बाकी ये सब इन्हें हमारी वर्ड ही नहीं होती है, शब्द ही नहीं होती है, ठीक है। लड़कपन होता है, ये वर्ड होता है। ठीक है, एक मिनट, ठीक है। तो ये देख लो कि जो मैंने अभी ये बताया ये लड़कपन, ये हमारा शब्द होता है एक, और बाकी ये चौथा के लिए लिखा हुआ है लड़काईपन, ये नहीं होता, ठीक है। लड़काईपन क्या होता है भाई? ये कुछ भी। तो ऐसे ऐसे बहुत सारे आपको पता है, और डिफ़िकल्ट पेपर बनाना हो तो ऐसे कुछ देंगे आपको एग्जांपल, किसमें इसमें कन्वर्ट करो, भाववाचक से इसमें कन्वर्ट करो, इसमें ये कन्वर्ट करो, हैं। लेकिन इसमें आपको ना शब्दों का ज्ञान होना चाहिए। सोच सोचो कि इसमें अगर आपको लॉजिक लगाते, क्या लगाते भाई, शब्दों का ज्ञान तो होना चाहिए ना पहले से। शब्दों का ज्ञान होगा तभी आप चीज़ें कर देख पाओगे, अरे इसका मतलब ये होता है, ये होता है, ये होता है, जो भी है, ठीक है। तो आपको शब्दों का ज्ञान होना चाहिए कि ये शब्द नहीं होता है, ये शब्द नहीं होता है, ये शब्द होता ही नहीं है। लड़कपन होता है, लड़कपन मैंने सुना है बचपन में, लड़कपन होता है शब्द। तो ऐसे ऐसे भी आपने बचपन में सुना है चीज़ें, तो वो भी आपके एग्ज़ाम में काम आ जाती है। तो चीज़ें सही है, बस देखते रहिए। तो पंद्रह क्वेश्चन क्या है हमारा, बूढ़ापन भी एक प्रकार का अभिशाप है। चलिए देख लेते हैं। चलो, जो हमारे क्वेश्चन कह रहा है कि बुढ़ापा, बुढ़ापा जब कहते हैं हमारी उम्र पूरी हो जाती है तो बूढ़े हो जाते हैं, तो बुढ़ापा भी एक प्रकार का अभिशाप है। ये हमारा सेंटेंस है, वाक्य। इस वाक्य में ये जो इस वाक्य में संज्ञा का भेद बताइए, ठीक है। तो इस वाक्य में ना हमें संज्ञा का भेद बताना है कि संज्ञा क्या है इसमें। तो बूढ़ा क्या है एक, बूढ़ा, बूढ़ा क्या है आपका फीलिंग। देखो बूढ़े को फीलिंग का मतलब मैं यहाँ पे कह रहा हूँ जिसको महसूस कर सकते हो, ठीक है, महसूस कर सकते हो, बूढ़े बूढ़े चीज़ को छू सो ना सकते हो, बूढ़ा बूढ़ा को छू सकते हो, बुढ़ापा को नहीं छू सकते। देखो दो दो वर्ड है यहाँ पे, बूढ़ा और बुढ़ापा, बुढ़ापा, ठीक है। तो बूढ़ा, बूढ़े आदमी को तो छू सकते हो, बूढ़े आंटी अंकल को तो छू सकते हो, लेकिन आप क्या नहीं छू सकते, बुढ़ापा को छू छू नहीं सकते। तो ये आपका किसमें आ गया, भाव में आ गया, तो छू नहीं सकते, भाववाचक, ठीक है।
छू नहीं सकते, देख नहीं सकते, भाववाचक है, जातिवाचक में नहीं आएगा, व्यक्तिवाचक में नहीं आएगा। ये भाववाचक हो गया हमारा, भाववाचक में आ गया, आ गया हमारा, ठीक है। इसको देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द व्यक्तिवाचक संज्ञा है? तो चार ऑप्शन दिए गए हैं हमारे, बताना कि शेर, नदी, यमुना, आम। ठीक है, इसमें मज़ा आएगा कि इनमें से कौन सा आपका ना व्यक्तिवाचक है। व्यक्तिवाचक मैंने आपको बताया जहाँ नाम आए ना आप व्यक्तिवाचक आराम से लगा सकते हो। जहाँ पे आपको दिखा कि अरे इसका ना, नाम है, इसका नाम है, तो व्यक्तिवाचक लगा दो। तो पहला देख लेते हैं कि शेर, शेर क्या है? शेर व्यक्तिवाचक है? नहीं, बिल्कुल भी नहीं, एक जानवर है, ठीक है। शेर, शेर से क्या समझोगे? दुनिया के सारे शेर, ठीक है। तो ये व्यक्तिवाचक में तो आएगा ही नहीं, पर्टिकुलर नाम नहीं है ना। शेर का नाम रख दो शेरू, तो वो आ जाएगा व्यक्तिवाचक में, ठीक है। एक पर्टिकुलर मतलब एक शेर का नाम रख देंगे तो ठीक है। नदी, नदी क्या है हमारा? दुनिया में तो बहुत सारी नदियां हैं ना, बहुत सही। तो नदी भी एक व्यक्तिवाचक नहीं है हमारा। यमुना, यमुना देखो दुनिया में नदियां बहुत सारी हैं, यमुना नदी एक है, तो ये क्या है? व्यक्तिवाचक। आम, आम, केला, अंगूर। देखो जो आम है आपका, आम तो बहुत सारे होते हैं, आम बहुत सारे होते हैं, क्या बोल रहे हैं सर? देखो आम हमारे बहुत सारे होते हैं, दशहरी आम हो गई, सिंदूरी आम हो गई, ऐसे बहुत सारे आम होते हैं। बिहार के होते हैं तो बहुत सारे खिलते हैं, आम के वैरायटी होते हैं। लेकिन तो ये भी हमारा आपका व्यक्तिवाचक में नहीं आएगा। काफ़ी सारे सेंटेंस में इसमें डिबेट चलता है कि ये, ये इस सेंटेंस में है, इस सेंटेंस में नहीं। लेकिन यहाँ पे आपका क्या है कि यमुना एक नाम है, तो नाम के हिसाब से हम देख रहे हैं, तो ये हमारा व्यक्तिवाचक में है, ठीक है। तो कोई कन्फ्यूज़न नहीं रहना चाहिए यहाँ पे, डिबेट विबेट का छोड़ो, आप चीज़ें देखो यहाँ पे, उसके बारे में कॉन्सेप्ट समझाऊंगा। बस आपको यहाँ पे अभी ये एमसीक्यू सॉल्व करने पे ध्यान देना है और कुछ नहीं करना, ठीक है। और लॉजिकली सॉल्व करना है। कौन सा शब्द जातिवाचक संज्ञा नहीं है? देखो ये जो मैं क्वेश्चन करवा रहा हूँ ना, ये क्वेश्चन का फोर्थवा टाइप है। एक तो मैंने क्वेश्चन करवाया जिसमें आपको एक सेंटेंस दे दिया गया और पूछा गया कि इसमें कौन सा संज्ञा है। दूसरा टाइप का क्या था हमारा कि कहते हैं ए, कोई सा भी सेंटेंस दे दिया गया, वो वर्ड दे दिया गया, उसके बारे में पूछ लिया गया ये वर्ड कौन सा है। अब तीसरा टाइप का हम हमने किया कि एक सेंटेंस दे दिया गया, उसमें वर्ड थे, उस वर्ड से पूछा गया कि ये संज्ञा है इसमें पहली से, अब ये संज्ञा कन्वर्ट कर दो, ये संज्ञा कन्वर्ट होगी तो ये वर्ड का मतलब क्या होगा, ठीक है। अब ये चौथे टाइप का क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है कि कौन सा शब्द जातिवाचक संज्ञा नहीं है। तो कौन सा शब्द हमारा जातिवाचक संज्ञा यहाँ पे नहीं है? परिवार। परिवार क्या है हमारा?
अभी देखते हैं, बहुत मज़ा आएगा, कंफ्यूज करेगा आपका ये। परिवार, ठीक है, बालक, पानी, मनुष्य, ठीक है। तो जातिवाचक संज्ञा क्या होता है? परिवार होता है, परिवार तो होता है, क्योंकि जब हम बोल दिए परिवार तो ये समूहवाचक भी होता है और जा, जातिवाचक का भी, वो अलग बात है। उसको सेंटेंस में ना अलग अलग सेंटेंस में के अनुसार वो जातिवाचक और समूहवाचक हो जाता है, तो उसके बारे में डिबेट अभी बिल्कुल नहीं करेंगे, अभी देखते हैं हमें। परिवार हमारा किसमें आ रहा है? जाति का बोध करवा रहा है, परिवार बोल रहे हो तो दुनिया के जितने परिवार है सारे सारे इमेजिन हो रहे हैं, ठीक है। तो ये क्या आ रहा है? जातिवाचक में आ गया, ठीक है। बालक, बालक बालिका, जैसे लड़का लड़की, तो ये भी जातिवाचक में आ रहा है। पानी जातिवाचक में आ रहा है? नहीं, ये तो द्रव्य हो गया ना, पानी क्या एक द्रव्य है तो द्रव्यवाचक। मनुष्य है जातिवाचक, ठीक है। तो इसमें से तीन है जो हमारा जातिवाचक है, एक है जो हमारा जातिवाचक नहीं है। तो इसमें क्या पूछा गया? नहीं है, इसमें नहीं है पूछा गया है, तो हम सिंपल कह देंगे भाई हमारा पानी है जो नहीं है। चलो ये देख लेते हैं, अठारहवां क्वेश्चन हमारा बस कंप्लीट होने वाला है, थोड़ा सा और पेशेंट पेशेंस रखिए थोड़ा सा और। गंगा देवता की नदी नहीं है, रेखांकित शब्द का संज्ञा बताओ। ओके, तो ये जो हमारा गंगा नदी है, क्या ये सेंटेंस हमारा क्या बोल रहा है? गंगा देवताओं की नदी है, रेखांकित शब्द का संज्ञा बताओ। तो एक सेंटेंस दिया हुआ गंगा देवताओं की नदी है, ठीक है, इस पे अंडरलाइन कर लिया हमने क्योंकि इसी से हमारा आंसर आने वाला है। ऑप्शन क्या दिया हुआ है? व्यक्तिवाचक, समूहवाचक, भाववाचक, द्रव्यवाचक। तो गंगा क्या है? नाम, जहां नाम आया चीजें लगा लो, व्यक्तिवाचक है भाई, सिंपल, ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना आपको, ठीक है। तो व्यक्तिवाचक ये सारे हम हमारे वैसे भी कट जाएंगे। भारत में मानव की कई प्रजातियां पाई जाती है। चलो ये एक सेंटेंस हो गया, भारत में मानव की कई प्रजातियां पाई जाती है। तो ये जो हमारा है इसमें को, कौन सी संज्ञा बताई गई है, ठीक है। व्यक्तिवाचक, भाववाचक, जातिवाचक, द्रव्यवाचक। भारत, ठीक है, भारत एक देश है, ठीक है। तो ये दे, देश तो दुनिया में बहुत सारे हैं, देश तो दुनिया में बहुत सारे हैं, लेकिन जो भारत है वो एक है, ठीक है। तो देश है, चलो बहुत सही है। में मानव की कई प्रजातियां पाई जाती है। तो मानव।
मानव का क्या होता है, अगर आप, मैंने करवाया था शायद कि मानव एक शब्द है जिससे हमें बोध होता है सारे मानव का, ठीक है। तो भारत में एक ही थोड़ी ना, एक ही थोड़ी ना, बहुत सारे हैं इंसान, बहुत सारे हैं ना, तो उन, उनकी प्रजातियों, वो सारी प्रजातियां पाई जाती है, ये लिखा हुआ है। तो इस सेंटेंस में ज़्यादा डीप ना जाके हम वर्ड को देखेंगे, हमें वैसे ही पता चल जाता है कि यहाँ पे व्यक्तिवाचक तो लगेगा नहीं, पर्टिकुलर चीज़ों के बारे में पूछ नहीं रखा, मानव के बारे में पूछ रखा है। चलो तो हमसे ये पता चलता है भाववाचक फीलिंग कहाँ आ रही है भाई, यहाँ पे तो भाववाचक भी नहीं लगेगा। द्रव्यवाचक तो यहाँ पे लिक्विड या फिर कोई ठो, ठोस चीज़ का जिक्र कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं। कोई धातु ये सब चीज़ का जिक्र कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं। द्रव्यवाचक भी नहीं होगा। अब रहा हमारा जातिवाचक, ये जातिवाचक में आ जाएगा। तो ये हमारा जो सेंटेंस है, भारत में मानव की कई प्रजातियां पाई जाती है, तो ये हमारा क्या हो गया, जातिवाचक हो गया। ठीक है, ठीक है। बीसवा क्वेश्चन जो हमारा आखिरी क्वेश्चन है, मित्रता भाववाचक संज्ञा किस संज्ञा से बनी है? चलिए ये बताइए, मित्रता, ये लास्ट क्वेश्चन है, ये करवाऊं या नहीं करवाऊं आपको? चलो कुछ ही और मैं दे दूं या फिर ये करवाऊं नहीं करवाऊं? चलो करवा ही देता हूँ, लास्ट ही क्वेश्चन है ना, पहले देना चाहिए था। अगली बार से आपके लिए भी चार पांच क्वेश्चन छोड़ के रखूँगा, ठीक है। तो मित्रता भाववाचक संज्ञा, भाववाचक कहाँ गया, मित्रता, चलो एक वर्ड है हमारा मित्रता, भाववाचक संज्ञा किस संज्ञा से बनी है? मित्रता क्या है? देखो मित्रता या फिर दोस्ती जिसे हम कहते हैं, वो क्या है आपका, फ्रेंडशिप क्या है, हैं? एक शब्द है, सबसे पहले एक शब्द है, ठीक है, ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना। फ्रेंडशिप आपका क्या है, फ्रेंडशिप आपका एक भाव है, शब्द है, ठीक है। क्यों है भाई भाव? चलो हमने तो देख लिया एक शब्द है, अब सर कह रहे हैं भाव भी है, कैसे भाव है भाई? तो हमें ये पता चल रहा है ना, तो हम फ्रेंडशिप से, फ्रेंड से, सॉरी, चलो जब मैं ये कह रहा था कि मित्रता हमारा भाववाचक संज्ञा की संज्ञा से बनी हुई है, ठीक है। अब ये बोल रहे हैं ना भाववाचक तो है मित्रता, चलो ये बता रहा है अब किस संज्ञा से बनी हुई है। जैसे मैंने परिवार का देखा, अलग अलग जगह पे, जगह सेंटेंस पे यूज़ करें तो ये समूहवाचक में भी आ जाता है, चलो ठीक है। तो यही कह रहा हूँ मैं, तो जो ये भाववाचक है ना हमारा, तो किस संज्ञा से बनी हुई है? ये चार चार दिया हुआ है हमारा जातिवाचक, और ये सर्वनाम, अभी संज्ञा की बात कर रहे हैं, सर्वनाम कैसा गया, विशेषण, अरे क्रिया हटो, ये तीन तो वैसे भी नहीं होंगे हमारे, ठीक है। तीन क्यों नहीं होंगे कि इनकी सर्वनाम तो अभी भी वैसे कर नहीं रहे हैं, विशेषण नहीं कर रहे हैं, क्रिया बता नहीं रहा, तो चीज़ें हम ये इसको इग्नोर कर दो, ठीक है। इस चीज़ को इग्नोर क्यों कर देंगे मैं बताता हूँ, क्योंकि आपको यहीं पे ना क्वेश्चन में भी क्लियर कर दिया गया है भाववाचक। तो भाववाचक ये विशेषण के टाइप थोड़ी ना होते हैं, क्रिया के टाइप थोड़ी ना होते हैं, किसके टाइप होते हैं? आपके noun के टाइप होते हैं ना, संज्ञा के टाइप होते हैं। तो बस यहीं पे क्लियर है। तो वैसे भी आप इसको इग्नोर ही कर दोगे, ठीक है। तो एक ही बचा आपका जातिवाचक। आप जब मित्र कहते हो, दो मित्र कहते हो ना, तो पूरे जाति का बोझ हो जाता है कि मेरा ए, मेरा दोस्त है, तो ये आपका एक पर्टिकुलर हो गया, ठीक है। तो ये ज... एक मिनट, और जहाँ पे पर्टिकुलर हो गया, आपने दो, उस गुरु दोस्त का नाम रख दिया राहुल मेरा दोस्त है, तो ये व्यक्तिवाचक वाले में आ गया, राहुल ही है आपका जो एक दोस्त है, उसके अलावा कोई है नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या पूछ रहा है कि जो आपका मित्रता है भाववाचक संज्ञा किस संज्ञा से बनी हुई है, तो हमारा यहाँ पे तो क्लियर हो गया कि ये जातिवाचक संज्ञा से बनी हुई है। बाकी ये तीन किस लिए नहीं आएगा, क्योंकि हमें क्वेश्चन में मैंने आपको बताया कि यहाँ पे तो पूछा है मित्रता भाववाचक संज्ञा किस संज्ञा से बनी हुई है, तो यहाँ पे भाववाचक भी लिख दिया आपको। तो लॉजिक इतना छोटा सा भी लगाओगे ना तो आपको क्लियर हो जाएगा कि इन सब में तो ये आता ही नहीं ना, ये इसके टाइप ही नहीं है, और संज्ञा के पांच टाइप है उनमें से ही भाववाचक है ये। तो, तो आपको ये क्लियर जो बचा कुचा होगा लगा दोगे, ठीक है। अभी मैंने आपको संज्ञा की डीप नॉलेज तो नहीं दी है, ठीक है, बस एमसीक्यू सॉल्व करवाया है। और आप आने वाले वीडियो में ना आपको संज्ञा की बहुत ज़्यादा डीप नॉलेज मिलने वाली है, और चीज़ें ना और कॉन्सेप्ट आपको स्टोरी के माध्यम से क्लियर होने वाला है, ठीक है। हर एक चीज़ के लिए मैं आपको आ, आपको ना अलग से स्टोरी बताऊंगा जो आप अपने लाइफ से रिलेट कर पाओगे, तो चीज़ें सीखने में मज़ा आएगा। बस बने रहिए, सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, हैं। और मेन बात है कमेंट ज़रूर करना, आपको समझ नहीं आया या फिर समझ आ गया कमेंट ज़रूर करना, ठीक है। तो जब तक के लिए धन्यवाद, ठीक है, अगले बा अगले टाइम मिलते हैं, ठीक है, चलते हैं, चलिए।